नेक्स्ट एपिसोड के लिए 100 लाइक्स का टारगेट है। अगर आप नेक्स्ट एपिसोड सुनना चाहते हैं तो इस वीडियो पर 100 लाइक्स का टारगेट कंप्लीट करवा दीजिएगा। जैसे ही इस वीडियो पर 100 लाइक्स कंप्लीट हो जाएगा, आपको नेक्स्ट एपिसोड मिल जाएगा।
अब आगे, मुंबई कॉलेज के बाहर नेत्रा ने अपना मोबाइल फ़ोन निकाला और एक टेक्स्ट मैसेज किया, नवी अभी दोपहर में अकीरा कॉलेज के पास वाली मार्केट की तरफ निकल गई है। अकीरा सबसे पहले कुछ मेडिकल से रिलेटेड दवाएं खरीदने जा रही थी। प्रिंसिपल संदीप को देखकर अकीरा को पता चल गया था कि उनकी तबीयत कुछ ज़्यादा ठीक नहीं चल रही। लास्ट टाइम उन्होंने उसकी मदद की थी, इसलिए वह उन्हें एक गिफ्ट के तौर पर यह मेडिसिन देना चाहती थी। Night market street wholesale market भी बोलते हैं, वहाँ पर बहुत सारी दवाई की दुकान भी है, लेकिन भीड़ चल बिल्कुल नहीं थी। अकीरा ने जल्दी से एक दुकान में जाकर मेडिसिन का सामान लिया और अब दूसरी दुकान से सिल्वर नीडल्स खरीदनी थी। जल्दी ही दूसरी दुकान से उसने बेस्ट क्वालिटी की सिल्वर नीडल्स खरीद ली। सब कुछ खरीदारी करने के बाद वह वापस जाने ही वाला था कि अचानक घबराहट भरी चीख उसे सुनाई दी। जब अकीरा ने उस तरफ देखा जहां से यह चीख आई थी, तो वहां पर एक कोने में पचास साल से भी ज़्यादा उम्र का एक बूढ़ा आदमी जमीन पर पड़ा हुआ था। उसके पूरे शरीर में ऐंठन हो रही थी और उसके पास खड़ा एक चालीस साल का जवान आदमी उसे संभालने की कोशिश कर रहा था। ये देखकर अकीरा ने अपनी भौहें सिकोड़ ली और जल्दी से आगे बढ़ाकर उसे बुढ़े आदमी के पास गई। अकीरा ने उसे बुढ़े आदमी को देखते हुए दूसरे जवान आदमी से कहा, इन्हीं हिलाए मत, अगर आप उन्हें दोबारा हिलाओगे तो वह सचमुच मर जाएगा। आवाज़ सुनकर उस जवान आदमी ने अचानक अपना सिर घुमाया और अकीरा को देखा। ये सुनकर वह जवान आदमी परेशान हो गया और उस बुढ़े आदमी के बगल में खड़ा हो गया। आप क्या कर रही है? अपने सामने खड़ी लड़की को सिल्वर नीडल्स निकालते हुए देखकर उस जवान आदमी ने पूछा, क्या आप डॉक्टर हो? इतना नहीं, अकीरा ने लापरवाही से जवाब दिया और अपनी पॉकेट से सिल्वर नीडल्स निकालकर उसे कपड़े से साफ किया, फिर उस बूढ़े आदमी की तरफ देखा। उसे बुढ़े आदमी का चेहरा अच्छे से देखने के बाद अकीरा की आंखों आश्चर्य की चमक उठी। ये वो थे रायजादा फैमिली के head mister Dhanraj Raizada. Raizada family भी टॉप चार फैमिलियों की लिस्ट में आती है। अकीरा ने एक नज़र उन्हें देखा, फिर अपनी सिल्वर नीडल्स उठाए और और धनराज जी के एक्यूपंचर पॉइंट्स पर लगने ही वाली थी कि उससे पहले धनराज जी के पास खड़ा हुए जवान आदमी ने तुरंत अकीरा को रोका, ये तुम क्या कर रही हो? उन्हें इस वक्त इंजेक्शन की ज़रूरत है। क्योंकि उन्हें अकीरा पर डाउट था और उनकी आंखों में अकीरा के लिए अविश्वास था। आखिरकार ये लड़की उम्र में बहुत छोटी है, तो इसे किसी का इलाज करना कैसे आता होगा? क्या तुम गांधी यूनिवर्सिटी में एक मेडिकल स्टूडेंट हो? उसे आदमी ने अकीरा से पूछा। और उसे आदमी ने अकीरा से उसकी सिल्वर नीडल्स धनराज जी की बॉडी में लगाने से मना कर दिया। ये देखकर अकीरा की आंखें गहरी हो गई और उसने अपना सिर घूमकर अपने पास खड़े हुए आदमी को देखा और एक्सप्रेशन लेस चेहरे के साथ बोली, अब मुझे प्रतिशत यकीन है, यदि आप मुझे मेरे काम करने में एक सेकंड की भी देरी करते हैं तो यह इनके लिए और ही ज़्यादा खतरनाक होगा।
लेकिन अकीरा की बात सुनकर वह आदमी अब भी ज़्यादा घबराया गया। उसने पहले ही डॉक्टर को बुला लिया था, लेकिन उससे पहले ही धनराज जी की तबीयत ज़्यादा बिगड़ती जा रही थी और थोड़ी दूर होने की वजह से डॉक्टर को आने में टाइम लग रहा था। ये देखकर अकीरा का गुस्सा और ज़्यादा बढ़ गया और उसने अपनी ठंडी आवाज़ में कहा, जब कोई इंसान किसी को बचा रहा हो तो उसे बीच में नहीं रोकना चाहिए। फिर थोड़ा रुककर आगे गुस्से से बोली, क्या आप उसे बचाएंगे? लेकिन कैसे? मैं आपको पहले ही बता रही हूँ कि यह अंकल बिना किसी सही ट्रीटमेंट के लगभग पाँच मिनट तक ही जिंदा रह सकते हैं, अब मर्जी आपकी है। ये सुनकर वह जवान आदमी और ज़्यादा घबरा गया और उसने उलझन में मिस्टर रायजादा को देखा। फिर उन्होंने अकीरा की आंखों में देखा, जो बिल्कुल शांति थी, लेकिन उसकी आंखों में सच्चाई नजर आ रही थी। ये देखकर उनकी घबराहट थोड़ी कम हुई और मिस्टर रायजादा की तबीयत ज़्यादा बिगड़ती देख उस आदमी ने अकीरा से कहा, मिस, आप नाराज मत होइएगा, मैं अभी बहुत ज़्यादा परेशान था, इसलिए मैंने आपसे ऐसी बात करी। प्लीज़ आप बॉस का इलाज करने की पूरी कोशिश करिए। ये सुनकर अकीरा का गुस्सा थोड़ा कम हो गया और एक हल्के से हम्प के साथ उसने सिल्वर नीडल्स निकाली और जल्दी से उस बुढ़े आदमी की एक्यूपंचर पॉइंट्स पर लगा दी। जब अकीरा के पास खड़े आदमी ने अकीरा की टेक्निक्स देखी तो उसकी आंखें चमक उठी। हालांकि वह आदमी डॉक्टर नहीं था, फिर भी उसने दूसरों को एक्यूपंक्चर करते हुए देखा था और उसके सामने इस लड़की की उम्र ज़्यादा नहीं थी, लेकिन उसकी टेक्निक्स पुराने डॉक्टर को भी फेल कर सकती थी। मुझे उम्मीद नहीं थी कि मुंबई में ऐसा भी कोई होगा, एक्यूपंचर मास्टर, उस आदमी ने हैरान होकर अपने मन में कहा। पफ, धनराज जी के मुंह से अचानक खून निकलने लगा और वह खांसने लगे। बॉस, उस आदमी ने हैरानी से कहा। खांसी। धनराज जी को जोर से खांसी हुई, लेकिन उनकी सांसें अभी भी धीमी चल रही थी। उनका पूरा चेहरा लाल हो गया, दर्द के कारण उन्होंने अपनी आंखें अभी भी कसकर बंद कर रखी थी। अकीरा ने धनराज जी की बॉडी से सिल्वर नीज निकलते हुए कहा, यह अब ठीक है, लेकिन इन्हें अभी भी थोड़ी कमजोरी है। अब आप इन्हें हॉस्पिटल ले जाए। उस आदमी ने मिस्टर रायजादा को देखा और अकीरा को देखकर अपना सिर हिलाया। छोटी बच्ची, आपका नाम क्या है? अभी मैं बॉस को लेकर हॉस्पिटल जा रहा हूँ, इसलिए मैं अभी आपको अच्छे से thank you नहीं कर सकता, लेकिन आज आपने मेरे बॉस को बचा लिया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अकीरा ने मुस्कराते हुए कहा, मेरा नाम अकीरा है। अकीरा ने अपना नाम खुलकर बताया। वह ऐसी इंसान नहीं है जो सीक्रेटली यह काम करेगी। रायजादा फैमिली से दोस्ती करना उसके लिए बेनिफिट की बात है। वह आदमी धनराज जी को लेकर वहां से चला गया। तभी अकीरा का फोन बजा। अकीरा ने अपनी पॉकेट से फोन निकल कर देखा तो यह अभिवंत का कॉल था। अकीरा ने कॉल उठाया तो दूसरी तरफ से अभिवंत की आवाज़ आई, लिटिल गर्ल, मैं पहुंच गया हूँ। हाँ, मैं बस बाहर आ ही रही हूँ। इतना बोलकर अकीरा जल्दी से नाइट मार्केट से बाहर की तरफ चली गई। बाहर रोड की तरफ जाते हुए उसे एक सुनसान पतली सी गली से होकर गुजरना था। गली के अंदर जाते ही अकीरा के कदम अपने आप रुक गए, क्योंकि उसके सामने गैंगस्टर का एक ग्रुप खड़ा था।
गैंगस्टर के ग्रुप ने जैसे ही किसी सुंदर लड़की को देखा, उन्होंने चारों तरफ से अकीरा को घेर लिया। यो, कितनी सुंदर लड़की है, एक मोटे आदमी ने अपनी दाढ़ी पर हाथ फेरते हुए कहा। तभी दूसरा आदमी जिसके रेड बाल थे, अकीरा को देखकर उस आदमी की आंखें चमक उठीं और वह अपनी बुरी नज़रें से अकीरा के शरीर को देखने लगा। हालांकि अकीरा ने एक ढीली डाली वाइट टी शर्ट पहन रखी थी, लेकिन तब भी वह अकीरा का फिगर अच्छे से देख सकता था। ये देखकर अकीरा में अपने दांत पीसते हुए कहा, मुझे लगता है तुम्हें अपनी आंखें प्यारी नहीं है। क्या तुम चाहते हो कि मैं इन्हें बाहर निकल दूं? वहीं अकीरा दीवार से पास खड़ी हुई, अपनी दांत पिसती हुई शांत आंखें से देख रही थी। उस आदमी की घटिया निगाहों का सामना करते हुए अकीरा ने अपना मुंह बनते हुए अपनी भौहें सिकोड़ लीं। अकीरा की बात सुनकर वहां पर सभी लोग जोर से हंसने लगे। तभी उस रेड बालों वाले आदमी ने हंसते हुए कहा, यो, यह अभी भी तीखी मिर्च है, इसके साथ खेलने में काफ़ी मजा आएगा। हा हा हा, ये सही है, सॉफ्ट लड़कियां ज़्यादा बोरिंग होती है, दूसरे गंदे से दांत वाले आदमी ने हंसते हुए कहा। मुंबई। अकीरा की बात सुनकर वहां पर सभी लोग जोर से हंसने लगे। तभी उस रेड बालों वाले आदमी ने हंसते हुए कहा, यो, यह अभी भी तीखी मिर्च है, इसके साथ खेलने में काफ़ी मजा आएगा। हा हा हा, ये सही है, सॉफ्ट लड़कियां ज़्यादा बोरिंग होती है, दूसरे गंदे से दांत वाले आदमी ने हंसते हुए कहा। वहीं उस लाल बाल वाले आदमी ने अपने हाथ रगड़ते हुए अकीरा से कहा, छोटी तीखी मिर्च, तुम टेंशन मत लो, हम तुम्हें ज़्यादा दर्द नहीं पूछेंगे। इतना बोलकर वह आदमी अकीरा की तरफ अपने कदम बढ़ने लगा और अपने चेहरे पर गंदे एक्सप्रेशंस के साथ फिर अकीरा से बोला, तुम हमारे साथ अच्छा टाइम क्यों नहीं बताती, और सच में तुम्हें भी हमारे साथ बहुत मज़ा आएगा, बस थोड़ा दर्द। वह लाल बालों वाला आदमी अपनी बात पूरी भी नहीं कर पाया, उससे पहले ही अकीरा ने उसकी दोनों टांगों के बीच अपनी लात मार दी। अकीरा के एक्शन इतना फास्ट था कि किसी को भी रिएक्ट करने का मौका तक नहीं मिला। अचानक उस सुनसान गली में उस लाल बालों वाले आदमी की एक तेज चीख सुनाई दी और वह आदमी अपने पैरों को मोड़कर नीचे जमीन पर बैठ गया। कु, तुम! उस आदमी ने दर्द के कारण अपने पैरों को पकड़ लिया और कांपते हुए उसके माथे से पसीना बहने लगा। अकीरा ने उस लाल बालों वाले आदमी की तरफ देखकर डेविल स्माइल करते हुए कहा, क्या यह अच्छा है और चाहिए तुम्हें? इतना बोलकर अकीरा ने फिर उस आदमी को बेरहमी से लात मारी। इस बार वह आदमी सीधा जमीन पर गिर गया। अब तुम्हें जिंदगी भर मजा आएगा, जब तुम जिंदगी भर खुश नहीं रहोगे तो। ये सुनकर लाल बालों वाला आदमी गुस्से से भर गया। वह गुस्से से पूरी तरह कांप रहा था। उसने गुस्से से चिल्लाते हुए अपने साथियों से कहा, अरे तुम अभी खड़े खड़े क्या कर रहे हो, चलो पकड़ो इसे, मैं आज इस को मारने जा रहा हूँ। हाँ बॉस। गैंगस्टरों की भीड़ आगे बढ़ी अकीरा को पकड़ने के लिए। ये देखकर अकीरा बिल्कुल भी नहीं डरी, बल्कि अकीरा ने अच्छे से अपनी कलाई को रगड़ा। सारे गैंगस्टर अकीरा को धमका रहे थे और उसकी तरफ आगे बढ़े। वही ये देखकर अकीरा उन्हें मरते उससे पहले ही किसी की धीमी हंसी वहां सबको सुनाई दी। यह महसूस करके गैंगस्टर जो अकीरा की तरफ बढ़ रहे थे वह सब रुक गए और अकीरा के साथ उन्होंने भी पीछे मुड़कर देखा।
जहाँ पर एक आदमी खड़ा था, उसने व्हाइट शर्ट पहनी हुई थी और उसकी बाजू पर ग्रे कलर का जैकेट लटका हुआ था। उसके चेहरे पर एक सनकी भरी स्माइल थी। वह आदमी धीरे धीरे चलते हुए अकीरा के पास आने लगा। ये देखकर अकीरा की आंखों में चमक आ गई और वह धीरे से बोली, मेरा मोस्ट हैंडसम हीरो आ गया इस वर्ल्ड का। उस आदमी के वहां मौजूद होने से आसपास की हवा में भी तनाव बढ़ गया था। ऐसा लग रहा था जैसे उसे आदमी ने हवा को भी अपने कंट्रोल में कर लिया हो। यह और कोई नहीं अभिवंत था। अभिवंत अकीरा के पास पहुंचा और अपनी जैकेट आराम से अकीरा के कंधों पर उड़ा दी। इसे लो और साइड में किनारे पर खड़े हो जाओ और दो मिनट तक अपनी आंखें बंद रखना, ओके। अकीरा ने एक अच्छी बच्ची की तरह जैकेट को गले लगाया। चार कदम पीछे होकर किनारे पर खड़ी हो गई, लेकिन उसने अपनी आंखें बंद नहीं की और एक्साइटेड होकर अभिवंत को देखने लगी। अभिवंत ने अपनी नेकलाइन ढीली की, अपनी शर्ट के ऊपर के दो बटन खोले और गैंगस्टरों की ओर अपना हल्का सा सिर उठाकर देखा। अभिवंत ने उनसे एक शब्द भी नहीं कहा, बस शांति से उन्हें देखता रहा। अभिवंत के उन्हें शांति से देखने की वजह से सारे गैंगस्टर थोड़े डर गए थे। तभी एक मोटे से आदमी ने कहा, तुम कौन हो? यहाँ पर क्या कर रहे हो? जाओ यहाँ से। वहीं अकीरा ने जिस लाल बालों वाले आदमी को अभी अभी पीटा था, वह खड़ा हुआ और अपने दांत पीसते हुए अपने साथियों से बोला, और तुम इससे बात क्यों कर रहे हो? ये सिर्फ एक आदमी है और हम पांच लोग, तुम्हें इससे डरने की जरूरत नहीं, ये हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। अभिवंत ने उस आदमी को देखा और सार्कास्टिकली हंसते हुए उसने अपने होठों के कोने मोड़े और उस लाल बालों वाले आदमी के पास जाकर उसे एक जोर की लात मारी और पलक झपकते ही सभी गैंगस्टर जमीन पर गिर पड़े और दर्द से कराहते हुए रोने लगे। यह आदमी बिल्कुल भी इंसान नहीं है। एक नज़र सभी गैंगस्टर को देखने के बाद अभिवंत ने अपनी डेंजरस वॉइस में कहा, लिटिल गर्ल। वही यह सुनकर अकीरा जल्दी से अभिवंत की तरफ बढ़ी और अभिवंत के हाथ को पकड़ने ही वाली थी। उससे पहले अभिवंत ने अपना हाथ पीछे कर लिया और एक शब्द बोला, क्लीन। ये सुनकर अकीरा का मुंह बन गया और उसने अपने बैग से टिश्यू पेपर निकला और खुद के हाथ को क्लीन करा। अभिवंत ने अकीरा का हाथ पकड़ लिया। बॉस व्याख्यात पुलिस के साथ वहां पहुंचा। उनके पीछे पुलिस की पूरी टीम थी। अभिवंत को देखकर पुलिस इंस्पेक्टर राज का चेहरा पीला पड़ गया और उसने तुरंत कहा, mister Suryavanshi, I am sorry, हमें यहाँ की सिक्योरिटी चेक कर लेनी चाहिए थी। ये देखकर जमीन पर गिरे गैंगस्टर का चेहरा पीले पड़ गया और उनके शरीर डर के मारे जोर जोर से कांपने लगे। वह लोग सच में अभिवंत को नहीं जानते थे, लेकिन वह पुलिस वालों को जरूर जानते थे, खासकर पुलिस इंस्पेक्टर राज को, जो कि एक पावरफुल पुलिस इंस्पेक्टर है। पुलिस को देखकर उन्हें इतना तो पता चल गया था, अब वह लोग बचने नहीं वाले। अभिवंत ने एक नज़र इंस्पेक्टर राज को देखा और बिना किसी एक्सप्रेशन के अपनी कोल्ड वॉइस में बोला, I think मुझे अब तुम्हें बताने की ज़रूरत नहीं है कि तुम्हें इन लोगों से कैसे निपटना है। फिर नीचे जमीन पर पड़े गैंगस्टर को देखते हुए बोला, और हाँ, जल्द से जल्द इस बारे में पता लगाओ, इन्हें यहाँ किसने भेजा था, किसका काम है ये। Okay mister Suryavanshi. Inspector Raj ने अपना सिर हिलाया और अभिवंत से बोला, मैं जल्द से जल्द इस बारे में पता लगा लूंगा।
वहीं अभिवंत ने अकीरा की तरफ देखा, जो क्यूरियस होकर इंस्पेक्टर राज को घूर रही थी। ये देखकर वह गुस्से से अकीरा के सामने आकर खड़ा हो गया और अकीरा के कंधे पर पड़ा हुई अपनी जैकेट को ठीक करने लगा। अपने सामने लंबे चौड़े आदमी को देखकर अकीरा का मुंह बन गया और वह धीरे से बोली, इस राक्षस की वजह से मैं उस हैंडसम इंस्पेक्टर को भी नहीं देख पा रही। बेशक अकीरा ने यह सब बहुत हल्के से बोला था, लेकिन अकीरा की सारी बातें अभिवंत ने सुन ली थी और वह अकीरा से दांत पीसते हुए बोला, क्या मैं कम पड़ गया हूँ तुम्हारे लिए जो तुम्हें और लड़कों को देखने की जरूरत पड़ रही है? तुम्हें तो मैं मेंशन जाकर बताऊंगा, अभी पहले खाना खाने चलो। इतना बोलकर अभिवंत ने अकीरा का एक हाथ पकड़ लिया और उसे खींचते हुए गली के बाहर ले जाने लगा। ये देखकर अकीरा थोड़ा डर गई और उसने अभिवंत को धीरे से आवाज़ लगाते हुए कहा, अभी हम। अभिवंत ने चलते हुए ही कहा। अकीरा ने प्यार से अभिवंत को मनाते हुए कहा, ऐसे नहीं है जैसे तुम समझ रहे हो। मैं तो बस वह देख रही थी वह इंस्पेक्टर ठीक इंसान है कि नहीं, वह सच्चाई का पता लगाएगा भी यह नहीं। अभी तुम भी थोड़े बहुत हैंडसम हो। अभिवंत ने पीछे मुड़कर अकीरा को देखा और गुस्से से बोला, थोड़े बहुत से तुम्हारा क्या मतलब है? क्या वह इंस्पेक्टर मुझसे ज़्यादा हैंडसम है? हाँ, अकीरा ने अपने दांत दिखाते हुए कहा। ये सुनकर अभिवंत गुस्से से लाल हो गया और अकीरा को अपने करीब खींचकर गुस्से से बोला, क्या बोली तुम? एक बार फिर से बोलना। अरे नहीं, तुम बेस्ट हो और मेरे लिए तुम ही सबसे ज़्यादा हैंडसम हो इस पूरी दुनिया में, मैंने तो ये बोला, अकीरा ने अपना मासूम चेहरा बनाते हुए कहा और अपनी प्यारी आंखों को टिमटिमाते हुए अभिवंत को देखने लगी। ये देखकर अभिवंत का दिल जोर से धड़कने लगा। उसकी नज़र अकीरा के होठों पर गई जो एकदम चीरी की तरह लाल थे। ये देखकर उससे कंट्रोल नहीं हुए और अभिवंत ने अपने होठ अकीरा के होठों पर रख दिए। अभिवंत के इस एक्शन से अकीरा शॉक्ड थी और दोनों के पीछे आ रहा व्याख्यात भी ये देखकर शॉक्ड हो गया। उसने जल्दी से अपने हाथों से अपना चेहरा ढक लिया। अभी अचानक व्याख्यात का फोन बजा, जिसकी आवाज़ सुनकर अभिवंत अपने होश में आया और अकीरा से दूर हो गया। अकीरा ने पीछे मुड़कर व्याख्यात को देखा और उसका चेहरा शर्म से लाल हो गया। वही अभिवंत व्याख्यात को घूर कर देख रहा था, जिसने अपना मोबाइल पॉकेट से निकाला और जल्दी से उसे बंद कर दिया, लेकिन इसी बीच उसे अपने बॉस की घूरती हुई नज़र अच्छे से अपने ऊपर महसूस हो रही थी। सॉरी बॉस, इतना बोलकर वह जल्दी से वहां से भाग गया, क्योंकि वह वहां पर खड़े होकर अभिवंत को और गुस्सा नहीं दिलाना चाहता था। अभिवंत ने अकीरा को देखा, जिसका चेहरा शर्म से लाल था। ये देखकर उसके चेहरे पर डेविल स्माइल आ गई और उसने अकीरा को अपने और ज़्यादा करीब करते हुए कहा, याद रखना, तुम्हारे पति से ज़्यादा हैंडसम इस दुनिया में कोई नहीं है। ये सुनकर अकीरा घूरकर अभिवंत को देखने लगी। अभिवंत अकीरा को लेकर कार में चला गया और जल्दी ही एक अच्छे रेस्टोरेंट में दोनों ने खाना खाया, क्योंकि अभिवंत को अच्छे से पता था कि अकीरा को तीखा खाना बहुत पसंद है। दोपहर में अकीरा की कोई क्लास नहीं थी, इसलिए वह मेंशन वापस चले गए। थके होने के कारण अकीरा रूम में जाकर सो गई। वहीं अभिवंत स्टडी रूम में चेयर पर बैठा हुआ एक फाइल पड़ा था। तभी व्याख्यात स्टडी रूम के अंदर आया और अभिवंत के सामने अपना सिर झुकाते हुए बोला, बॉस।
मैडम के साथ जो कुछ भी हुआ, वह सब कपूर फैमिली का किया हुआ है। उन्होंने ही वह गैंगस्टर को भेजा था। नवी ने मैडम को फंसाया, लेकिन इसके बदले उसे ही कॉलेज से निकाल दिया गया। इसलिए उसका दिल में मैडम के लिए नफरत भरी हुई थी और गैंगस्टर को भेजकर वह अपना बदला लेना चाहती थी। उद्धरण चिन्ह, ये सुनकर अभिवंत का चेहरा एक्सप्रेशन लेस हो गया। वही व्याख्यात ने अपने बॉस से पूछते हुए कहा, बॉस, अब क्या करना है उस नवी के साथ? अभिवंत ने डेविल स्माइल करते हुए कहा, वैसे तो मेरा खुद का कानून अलग है, इसलिए मैं खुद उनसे निपटूंगा। और जहां तक कपूर फैमिली की बात है, वह ऐसे नहीं सुधरने वाली, इसलिए कल तक उनकी कंपनी को बैंकरप्ट कर दो। वही कपूर फैमिली। नवी आराम से सोफे पर लेटे हुए तरबूज खा रही थी और अपने फ़ोन को चलते हुए इंतजार कर रही थी कब उसके पास अकीरा की बदनामी की खबर आएगी। ये जानने के बाद कि अकीरा नाइट स्ट्रीट मार्केट में जा रही थी, उसने स्पेशली गैंगस्टर के ग्रुप को वहां अकीरा के साथ जबरदस्ती करने को भेजा था। टाइम को कैलकुलेट करते हुए अकीरा के साथ उन गैंगस्टर ने अभी तक उसका काम कर दिया होगा। ये भी हो सकता है उन गैंगस्टर ने अकीरा को इतना टॉर्चर किया हो कि अकीरा खुद की जान लेने पर आ जाए। ये सब सोचते हुए नवी बहुत ज़्यादा खुश हो गई और उसने नेत्रा को कॉल मिलते हुए उससे कहा, thank you Netra, मुझे अकीरा के नाइट स्ट्रीट मार्केट में जाने के बारे में बताने के लिए। अब तुम भी इंतजार करो, जल्दी ही अकीरा की बर्बादी की खबर आएगी। फ़ोन के दूसरी तरफ से नेत्रा ये सुनकर जोर से हंसी। तभी नवी की मॉम मिस्टर कपूर वहां आ गया और नवी को डांटती हुई बोली, नवी तुम ये पर आराम से लेती हुई फ़ोन पर बात कर रही हो, कॉल काटो अभी। आह मॉम, नवी ने इतना बोलकर नेत्रा से बाद में बात करने को कहा और फ़ोन रख दिया। मिसेज कपूर नवी के पास बैठी और प्यार से अपनी बेटी से बोली, उदास मत होना, वह सिर्फ एक बुरा सपना था, उसके बारे में बिल्कुल मत सोचो। मॉम ने तुम्हारे लिए एक बेस्ट कॉलेज देखा है अमेरिका में और वहाँ की स्टडीज़ इंडिया से बहुत ज़्यादा अच्छी है। जब तुम अपनी पढ़ाई कंप्लीट करके एक सक्सेसफुल इंसान बनकर वहाँ से वापस आओगी तो अकीरा तुम्हारी पैर की जूती के बराबर भी नहीं रह जाएगी। ये सुनकर नवी के होठों के कोने थोड़े मुड़ गए और वह खुश होते हुए अपने मन में बोली, वह बेस्ट एजुकेशन लेने के लिए अमेरिका जाएगी और अकीरा यहाँ पर पूरी तरह से बर्बाद हो चुकी होगी। फिर देखते हैं मिस्टर सूर्यवंशी कैसे अकीरा को पसंद करते हैं। इतना सोचकर उसने अपने फ़ोन को देखा जिस पर वह उस गैंगस्टर के मैसेज का इंतजार कर रही थी, लेकिन इसका अभी तक कोई मैसेज नहीं आया। ये देखकर नवी परेशान हो गई। मिसेज कपूर आगे अपनी बेटी से कुछ बोलती उससे पहले ही उसके घर की डोर बेल बजी। दरवाज़ा खुला होने के कारण मिसेज कपूर ने पीछे मुड़कर देखा, जहां पर पुलिस खड़ी थी। पुलिस को देखकर नवी और मिसेज कपूर का दिल जोर से धड़कने लगा और वह डर गई। पुलिस को उनके घर के अंदर आते हुए देखकर नवी और मिसेज कपूर डर गई। मिसेज कपूर ने अपने डर को काबू करते हुए पुलिस इंस्पेक्टर राज से कहा, इंस्पेक्टर राज, आप यहाँ क्या कर रहे हैं? मेरे घर में? मिसेज कपूर इंस्पेक्टर राज को जानती थी, लेकिन तब भी इंस्पेक्टर राज को उनके साथियों के साथ घर में घुसता देख वह नाखुश हो गई। इंस्पेक्टर राज ने मिसेज कपूर को देखा और सेल्फिश भाव से कहा, ये बात आप अपनी बेटी से पूछिए कि उसने क्या किया है। आपकी बेटी दूसरों को चोट पहुंचाने और मर्डर करने के लिए गैंगस्टर को हायर करके उन्हें पैसे देती है। ये सुनकर मिसेज कपूर शॉक्ड थी और वह मना करना चाहती थी कि उनकी बेटी ऐसा कुछ नहीं करती। लेकिन फिर अकीरा के बारे में सोचते हुए एल उन्होंने अपने शब्दों को निगल लिए। मिसेज कपूर ने जबरदस्ती मुस्कुराते हुए कहा, इंस्पेक्टर राज, आपको यहाँ कोई गलतफहमी हुई है। जिसका जवाब देते हुआ इंस्पेक्टर राज ने बिना किसी एक्सप्रेशन के साथ कहा, पुलिस स्टेशन चलिए, आपकी सारी गलतफहमी दूर हो जाएगी। मॉम, नवी की आवाज़ डर से कांप रही थी। जब मिसेज कपूर ने नवी की तरफ देखा तो वह भी परेशान हो गई और अपने दांत पीसते हुए इंस्पेक्टर राज से बोली, इंस्पेक्टर राज, हमारा रिश्ता क्या है? जब मैं बोल रही हूँ कि कोई गलतफहमी होगी तो आप मेरी बात क्यों नहीं समझ रहे? इंस्पेक्टर राज ने मिसेज कपूर को घूर कर देखा और सख्त के साथ अपनी कोल्ड वॉइस में बोला, मिसेज कपूर, कानून सबके लिए एक है, उसमें सहानुभूति जैसा कोई शब्द नहीं। और रही बात आपकी बेटी की, तो उसने इस बार किसी ऐसे इंसान को नाराज किया है जिसे नाराज नहीं किया जाना चाहिए था। उद्धरण चिन्ह। इंस्पेक्टर राज ने मिसेज कपूर को घूर कर देखा और सख्ती के साथ अपनी कोल्ड वॉइस में बोला, मिसेज कपूर, कानून सबके लिए एक है, उसमें सहानुभूति जैसा कोई शब्द नहीं। और रही बात आपकी बेटी की, तो उसने इस बार किसी ऐसे इंसान को नाराज किया है जिसे नाराज नहीं किया जाना चाहिए था। इंस्पेक्टर राज ने मिसेज कपूर के साथ बकवास बात नहीं की और सीधे दो लोगों को नवी को अरेस्ट करने को भेजा और उसे बाहर लाकर पुलिस जीप में बैठने के लिए कहा। दो लेडी कांस्टेबल ने नवी को अरेस्ट किया और उसे बाहर ले जाने लगी। ये देखकर नवी रोते हुए अपनी मॉम को आवाज़ देने लगी, लेकिन इसमें मिसेज कपूर भी क्या कर कर सकती थी। वह अपनी बेटी को तसल्ली देते हुए बोली, नवी तुम परेशान मत होना, मैं पुलिस स्टेशन आ रही हूँ। मिसेज कपूर ने हेल्पलेस होकर नवी को जाते हुए देखा, लेकिन उसके पास और कोई भी चॉइस नहीं थी। मिसेज कपूर बहुत ज़्यादा चिंतित थी और उन्होंने जल्दी से अपने पति मिस्टर गौतम कपूर को कॉल किया, यह उम्मीद करते हुए कि वह वापस आएंगे और नवी को बचाएंगे। मिसेज कपूर कॉल मिलती उससे पहले ही उन्होंने देखा मिस्टर कपूर घर के अंदर आ रहे थे। ये देखकर मिसेज कपूर गौतम जी को देखती हुई बोली, डार्लिंग तुम वापस आ गए। फिर वह भागती हुई मिस्टर कपूर के पास गई और बोली, हमारी बेटी। मिसेज कपूर अपनी बात पूरी भी नहीं कर पाई थी, उससे पहले ही मिस्टर कपूर ने एक थप्पड़ उसके गाल पर जड़ दिया। ये देखकर मिसेज कपूर शॉक्ड हो गई और हैरान होकर मिस्टर कपूर को देखने लगी। मिस्टर कपूर ने गुस्से से चिल्लाते हुए कहा, तुम किस मुंह से उसका जिक्र कर रही हो? उस लड़की के लिए बाहर मरना ही बेहतर होगा। और जो तुम हर दिन एक न्यू लेटेस्ट बैग ले जाती हो अपनी किटी पार्टी में, सब बंद। तुमने मेरे लिए किस तरह की बेटी पैदा की? पता नहीं तुमने किस पावरफुल इंसान को उकसा दिया जो आज मेरी कंपनी बैंकक्रप्ट होने की कगार पर पहुंच गई है। सिर्फ तुम्हारी वजह से मैंने जिस कंपनी को बनाने में इतनी मेहनत की वह सब बर्बाद हो गई।
वही नेत्रा के घर पर नेत्रा आराम से अपने रूम में बैठी हुई नवी के पास से अच्छी खबर आने का इंतजार कर रही थी, लेकिन वह अभी तक नहीं आई। ये देखकर नेत्रा थोड़ी नाराज हो गई। वह अभी भी नवी के मैसेज का इंतजार कर रही थी कि वह उसे अकीरा की बदनामी भरी फोटोज भेजेगी। नेत्रा, जल्दी नीचे आओ, आशी जी ने चिल्लाते हुए कहा। अपनी मॉम की आवाज़ सुनकर नेत्रा जल्दी से नीचे आए। वही आशी जी ने नेत्रा को समझते हुए कहा, आज हमारे घर स्पेशल गेस्ट आ रहे हैं, इसलिए अपने मैनर्स को याद रखना। नेत्रा ने सिर हिलाया और अपनी मॉम के साथ गेस्ट के आने की तैयारी करने लगी। जल्दी ही नेत्रा अपनी मॉम के साथ दरवाजे पर आकर खड़ी हो गई। नेत्रा के चेहरे पर एकदम सीरियस एक्सप्रेशन थे, जैसे वह कुछ सोच रही हो। आशी जी ने नेत्रा को फिर समझते हुए कहा, नेत्रा, याद रहे, अच्छे से बिहेव करना। तुम्हें पता है न, वह मुंबई के कितने पॉपुलर इंसान है। अगर तुमने उनका दिल जीत लिया तो तुम्हारा आगे का फ्यूचर बिल्कुल ब्राइट है। ओके मॉम, नेत्रा ने अपना सिर हिलाते हुए कहा। तभी एक काली मर्सिडीज बेंज धीरे धीरे मेंशन के अंदर आकर रुकी। ये देखकर मुस्कराते हुए नेत्रा और आशी जी अच्छे से खड़े हो गए। कार का दरवाज़ा खुला और एक लंबा आदमी पहले कार से बाहर निकला, फिर उसने पीछे की सीट का दरवाज़ा रिस्पेक्ट से खोला। दादाजी, नेत्रा ने धीरे से कहा और अपनी मॉम का इशारा पाकर जल्दी से उसकी कार के पास गई, उन्हें कार से बाहर निकलने में मदद करने के लिए। आह, मिस्टर रायजादा ने नेत्रा को देखकर हल्के से अपना सिर हिलाया। अकीरा के इलाज के बाद उनका शरीर और उनकी दिक्कत दोनों ठीक हो गई थी। वही आशी जी ने झट से मेंशन में उसका स्वागत किया और नौकर से उसकी देखभाल करते हुए चाय लाने को कहा। मुंबई के ये कितने फेमस इंसान थे और कितनी ही फैमिलीज रायजादा से अपना रिश्ता जोड़कर मजबूत करना चाहती थी। इस बार मिस्टर धनराज रायजादा यहाँ आए थे, सिर्फ मिरेकल डॉक्टर सारा की तलाश में। आशी जी ने चापलूसी करते हुए मिस्टर रायजादा से बोली, मिस्टर रायजादा, मैंने सुना है कि आप यहाँ रास्ते में बेहोश हो गए थे, क्या अब आप बेहतर महसूस कर रहे हैं? मिस्टर रायजादा ने हल्का सा मुस्कुराते हुए कहा, टेंशन मत लो, सब ठीक हो गया है। मिस्टर रायजादा ने अकीरा के बारे में सोचा और मुस्कुराते हुआ बोले, इस बार भी मेरी किस्मत है। कॉलेज के पास नाइट स्ट्रीट मार्केट में एक छोटे सी जीनियस डॉक्टर मिली थी। उसने मेरी बॉडी में सिल्वर न्यूडल्स लगाए और फिर तुरंत मुझे लगा मेरा शरीर और हड्डियां पहले की तुलना में बहुत बेहतर हो गई हो। नाइट स्ट्रीट मार्केट, नेत्रा ने अकीरा के बारे में सोचा, वह भी नाइट स्ट्रीट मार्केट में गई थी, लेकिन अगले ही पल उसे लगा कि उसका आइडिया बहुत बेतुका था। वह घटिया लड़की क्या मेडिसिन के बारे में जानती होगी। आशी जी तो अभी भी सरप्राइज थी और वह बोली, क्या मुंबई में इतना पावरफुल अच्छा डॉक्टर भी कोई है? मैं उसे क्यों नहीं जानती? मेरी माँ की भी तबीयत हाल ही में ख़राब हो गया है, मैं भी एक अच्छे डॉक्टर को ढूंढ रही हूँ। वहीं नेत्रा ने भी अपनी आंखों से उसे इंसान की तारीफ करते हुए कहा, हाँ दादाजी, आप उन्हें एक मिरेकल डॉक्टर भी कह सकते हैं।
वह डॉक्टर बहुत ज़्यादा पावरफुल पसंद हो गए। नेत्रा भी शुरुआत से डॉक्टर की पढ़ाई करना चाहती थी, लेकिन ग्रेड अच्छे ना आने की वजह से वह मेडिसिन कॉलेज ने नहीं जा पाए। मिस्टर रायजादा ने मुस्कुराते हुए कहा, वह सच में बहुत ज़्यादा अच्छी डॉक्टर थी। मिस्टर रायजादा ने अकीरा के बारे में थोड़ा पता लगा लिया था, लेकिन तब भी उन्होंने किसी के सामने उसकी नाम तक नहीं बताए, क्योंकि वह नहीं चाहते थे कि कोई अकीरा के बारे में जानकर आगे उसे उसकी ज़िंदगी में परेशानी करे। अभी उन्हें अकीरा को thank you बोलने के लिए उससे मिलना भी था। ये देखकर कि वह थोड़े थके हुए लग रहे हैं, आशी जी ने आगे कोई और सवाल नहीं किया और एक नौकर से बोलकर उन्हें उनका कमरे में ले जाने को कहा। वही नेत्रा को अपने मॉम की बात ध्यान में आए और उसने जबरदस्ती मुस्कुराते हुए कहा, दादाजी को मैं उनके कमरे तक ले जाती। इतना बोलकर नेत्रा उन्हें सहारा देती हुई उनके कमरे तक ले गई। वही वह पूरी दोपहर मिस्टर रायजादा की आगे पीछे घूमती रही। नेत्रा का इतना कंसर्न देखकर वह अच्छे से समझ गए थे कि उसके दिमाग में क्या चल रहा है और वह उनसे क्या चाहती है। इतना सोचकर उन्होंने नेत्रा से सीधे साधे शब्दों में कहा, तुम्हें मुझे खुश करने के लिए ये सब करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तुम्हारी अभी उम्र ही क्या है, तुम्हें अच्छे से मेहनत करनी चाहिए, जल्दी ही तुम अपनी लाइफ में सक्सेसफुल हो जाओगे। ये सुनकर नेत्रा शर्मिंदा महसूस कर रही थी और अब उसके अंदर इतनी हिम्मत नहीं थी कि वह मिस्टर रायजादा के आगे पीछे घूमे। इतना सोचकर वह मिस्टर रायजादा की कमरे से बाहर निकालकर अपने कमरे में चली गई। अब वह ये जानने के लिए भी एक्साइटेड थी कि अकीरा के साथ क्या हुआ होगा, क्योंकि नवी का अभी तक उसके पास कोई मैसेज नहीं आया था। इसके बारे में सोचते हुआ नेत्रा ने अपना मोबाइल फ़ोन निकाला और वह नवी को कॉल करने के बारे में सोच रही थी, लेकिन तभी उसके फ़ोन पर एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन आया। नेत्रा ने कंफ्यूज होकर उसे खोला तो उसमें कपूर फैमिली की न्यूज थी। वीडियो में एक रिपोर्टर बोल रहा था, ज़्यादा तादाद में पुलिस ऑफिसर कपूर मेंशन पहुंचे। क्यों, ऐसा क्या कर दिया था कपूर फैमिली ने? ये देखकर नेत्रा की पकड़ फोन पर मजबूत हो गई और उसने गुस्से से अपना फोन बेड पर पटका गया। पूरा दिन भी ऐसे ही बीत गया। अगले दिन अकीरा कॉलेज गई। क्लासरूम में हर कोई नवी और कपूर फैमिली के बारे में बात कर रहा था और आज भी अक्षय आराम से अपने दोनों हाथ फैलाकर अपने दो साथियों से दावा रहा था। ये बात पूरे शहर को पता चल चुकी थी, कपूर फैमिली मुंबई की कोई इतनी रिच फैमिली भी नहीं थी, तब भी वह एक रिस्पेक्टेबल फैमिली मानी जाती थी। लेकिन कल कपूर मेंशन में पुलिस ऑफिसर पहले नवी को लेकर गए, उसके बाद कूपर कॉरपोरेशन बैंक करप्ट हो गई और कपूर मेंशन में भी इनकम टैक्स की रेड पड़ी। कुल मिलाकर कपूर फैमिली मुंबई में डिस्ट्रॉय हो चुकी थी। क्लास में एक लड़की ने अपनी फ्रेंड से कहा, क्या तुम्हें लगता है कि इसका अकीरा से कोई लेना देना है? जैसे ही अकीरा कॉलेज से बाहर निकल कर गई, तब से ही यह सब शुरू हुआ और कल रात तक सब खत्म भी हो गया। क्या ये कोई कोइंसिडेंट है? यह अकीरा ने ही यह सब करवाया है। अपनी फ्रेंड की बात सुनकर दूसरी लड़की ने कहा, लेकिन मुझे नहीं लगता अकीरा यह अब कर सकती है।
आखिर उसके पास इतनी पावर आएगी कहाँ से? It's impossible. तभी उसके पास एक और लड़की ने आते हुए कहा, ओह, बात करना बंद करो, अकीरा यहाँ पर है। अकीरा अपनी सेट पर जाकर बैठ गई और उसने बिना किसी एक्सप्रेशन के अपने बगल में देखा, जहाँ नेत्रा पहले से ही बैठी हुई थी। नेत्रा ने अपनी गहरी आंखों से अकीरा की तरफ देखा और अपने दांत पीस लिए। अनएक्सपेक्टेडली अकीरा बिल्कुल ठीक थी और नवी पुलिस स्टेशन के अंदर थी। वहीं अक्षय भी अकीरा को घूर कर देख रहा था। उसे इस बात का पक्का यकीन हो गया था कि अकीरा कोई नॉर्मल लड़की नहीं है। उसके पीछे कोई ना कोई पावरफुल इंसान जरूर है, लेकिन कौन, यह उसे अभी तक पता नहीं चली थी। टीचर भी क्लास के अंदर आ चुके थे। क्लास स्टार्ट होने से पहले उन्होंने एक अनाउंसमेंट की। जल्दी ही काउंसलर और प्रोफेसर दक्ष क्लासरूम के अंदर आए और सभी बच्चों से मुस्कुराते हुए बोले, जल्द ही कॉलेज में आर्ट कंपटीशन होने वाला है, इसलिए कोई भी बच्चा इसमें पार्ट ले सकता है। तो कौन कौन इसमें पार्टिसिपेट करना चाहेगा? इतना बोलकर उन्होंने पूरी क्लास में अपनी नज़रें डाली। आर्ट कंपटीशन, ये सुनकर अकीरा ने अपने माथे पर हाथ मारा, ये कितनी ज़्यादा बोरिंग चीज़ है। लेकिन तभी किसी ने नेत्रा से पूछा, नेत्रा, क्या तुम इसमें पार्टिसिपेट करोगी? हाँ, और मैं इंडियन पेंटिंग बनाऊंगी, नेत्रा ने खुश होते हुए कहा। नेत्रा की बात सुनकर काउंसलर ने मुस्कुराते हुए कहा, इंडियन पेंटिंग अच्छा आइडिया है। प्रेसिडेंट हर्षवर्धन जिनका नेशनल पेंटिंग एसोसिएशन है और प्रोफेसर जयराज जी मुंबई यूनिवर्सिटी से यहाँ पर आएंगे। नेत्रा, तुम्हारी पेंटिंग स्किल पहले से ही अच्छी है, क्या पता तुम्हारी पेंटिंग देखकर प्रेसिडेंट हर्षवर्धन खुश हो जाए। जब अकीरा ने प्रेसिडेंट हर्षवर्धन के बारे में सुना तो उसने अपना सिर हिलकर अपनी भौहें सिकोड़ ली। वही काउंसलर ने कहा, सच में मैं ये डिसाइड करने के लिए किस टॉपिक पर पेंटिंग बेस्ट रहेगी उसके लिए चिट्स निकलने वाला था, लेकिन नेत्रा का आइडिया मुझे बहुत अच्छा लगा, इसलिए अब यही टॉपिक है और सारे बच्चों जो भी पार्टिसिपेट करेंगे इसी टॉपिक पर अपना दिमाग लगाकर पेंटिंग्स बनाएंगे। वही नेत्रा ये सुनकर खुश हुई कि उसका आइडिया काउंसलर को अच्छा लगा। नेत्रा अपने मन में बोली, अब चाहे कुछ भी हो जाए, मुझे इस कंपटीशन में जितना ही होगा। नेत्रा पियानो और कैलीग्राफी में ज़्यादा अच्छी नहीं थी, लेकिन उसे पेंटिंग करना बहुत पसंद था और शायद ही कोई नेत्रा को पेंटिंग में टक्कर दे सकता था। उसका सपना था पेंटिंग एसोसिएशन को ज्वाइन करने का। वही अकीरा ने भी कंपटीशन के लिए अपना नाम लिखवा दिया। अकीरा को अपना नाम लिस्ट में लिखवाते हुए देखकर प्रोफेसर दक्ष हैरान थे और उन्होंने हैरानी से कहा, अरे, अकीरा ने भी कंपटीशन में पार्ट लिया है। ये बोलकर नेत्रा के पास बैठी हुई अकीरा पर उन्होंने अपनी नज़र डाली। प्रोफेसर दक्ष अपने मन में बोले, क्या अकीरा यह नहीं देख सकी कि नेत्रा ने कंपटीशन में अपना नाम लिखवाया है, इसलिए नेत्रा को देखकर उसने भी अपना नाम लिखवा लिया। मैंने पहले कभी नहीं सुना और न देखा कि अकीरा ने आर्ट कंपटीशन में पार्ट लिया हो।